जय हिंद फ्रेंड्स, वंस अगेन एक बार फिर से आ गए हैं मुंबई इंडियन पर और बात करेंगे मुंबई इंडियंस के खिलाड़ियों की सभी बड़ी खबरों पर, आईपीएल पर क्या कार्रवाई हो रही है और सबसे जरूरी आपकी प्लेइंग इलेवन आपके कमेंट्स के साथ सब पर बात करेंगे। Stay tuned, let's begin. तो दोस्तों स्क्रीन पर एक बार फिर है मेरी प्लेइंग इलेवन। आपको फिर से बता देना चाहूँगा, उस वीडियो में भी मैंने आपको बताया था ये सीक्वेंशियल ऑर्डर में नहीं है, ये प्रेफरेंस ऑर्डर में है। प्रेफरेंस ऑर्डर से मेरा मतलब है कि जो खिलाड़ी मुझे ज़्यादा ज़रूरी चाहिए वो मैंने उस ऑर्डर में रखा हुआ है। ये बैटिंग ऑर्डर में बिल्कुल नहीं है। बैटिंग ऑर्डर्स के लिए हमने किया था पोल, जो कि अभी आपके स्क्रीन पर है। इसे भी हम डिस्कस करेंगे कि किस ऑप्शन पर कितने पोल हुए हैं और सबसे पसंदीदा ऑर्डर कौन सा है, और बैटिंग सीक्वेंस पर आप भाइयों के बहुत से कमेंट है उसको भी डिस्कस करेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। एक बार फिर से देख लीजिए वो ग्यारह खिलाड़ी जो चुने हैं मैंने मुंबई इंडियंस के लिए अपनी प्रेफरेंस पर। दोस्तों शुरुआत करते हैं उस पोल से जो कि लास्ट टाइम वीडियो अपलोड होने के जस्ट बाद मैंने क्रिएट किया था, जिसमें हमारे पास हैं तीन ऑप्शन। तो सबसे ज़्यादा उनसठ परसेंट लोगों का मानना है कि rohit sharma को ओपन करना चाहिए पोलार्ड के साथ, और वन डाउन पर उतरेंगे हार्दिक पांड्या, चार नंबर पर डिकॉक और उसके बाद सूर्य कुमार। दूसरे ऑप्शंस की बात करें तो सात परसेंट और तीसरे ऑप्शन की बात करें तो उसे भी अच्छे खासे वोट मिले हैं चौबीस परसेंट, जिसके अनुसार मुंबई इंडियन को डिकॉक और सूर्य कुमार के साथ ओपनिंग करनी चाहिए। इन तीन ऑप्शंस के साथ साथ आपने भी बताया है कि आप किस ऑर्डर में पहले पांच बैट्समैन को खेलते हुए देखना चाहते हैं। चलिए डिस्कस करते हैं। दोस्तों नाम बहुत सारे हैं, एक एक ऑप्शन यहां पॉसिबल नहीं होगा कि हम डिस्कस करें। मैंने सभी सजेशंस और कमेंट्स की ग्रुपिंग कर ली है और उस ग्रुपिंग के अनुसार जो जो मेन सजेशंस है हम उसे ही डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों मेजॉरिटी ऑफ you guys, आप भाइयों का मानना है कि rohit sharma और डिकॉक को ओपनिंग करनी चाहिए और उसके बाद के तीन नंबर में थोड़े थोड़े चेंजेस हैं और ऐसा सोचने वालों में हैं Rahul शर्मा, आलोक जोशी, वीरेंद्र कुशवाहा, मधुर गुप्ता, दशरथ कुमार, सचिन आदे। नाम में अगर प्रोनाउंसिएशन में कोई गलती होती है तो प्लीज माफ कीजिएगा। बिश्नोई जी, प्रशांत कुमार, हितेश सहेजपाल, ओम प्रकाश भोगी यादव, पंकज नंदलाल, टैक सोलंकी। इनका कमेंट काफी फनी है और काफी जो चुनिंदा कमेंट्स हैं उसे आप नीचे भी देख पा रहे हैं। इसके बाद डेनियल मैथ्यू, प्रकाश कुमार, हर्षित खरे, अखिलेश्वर और स्मार्टी। दोस्तों ये वो भाई हैं हम में से जिनका मानना है कि रोहित और डिकॉक को ओपनिंग करनी चाहिए और ये हमारे पोल में पहला ऑप्शन भी था जिसे सबसे ज़्यादा वोट मिले हैं। अब अब बात करते हैं मेरी प्लेइंग इलेवन में एक बड़ा आ, कमी, आप कमी कह सकते हैं, आखिरकार ये कमी है, लेकिन किस किस को चांस दिया जाए। मैंने आपको कहा था कि मैं बारह, तेरह, चौदह प्लेयर्स की टीम नहीं बनाऊंगा, एग्जैक्ट इलेवन, और उस एग्जैक्ट इलेवन में लिन का नाम नहीं है। लिन को चाहने वाले बहुत हैं और लिन नो डाउट बहुत अच्छी परफॉर्मेंस है उनकी, और इस खास प्लेयर के फैंस के लिए मेरी तरफ से सो सॉरी। तो ऐसा कहने वालों में से जिन्होंने स्पेशली इसी बात पर जोर दिया है कि यहाँ वे क्यों नहीं हैं, इनमें हैं Monty Chauhan, Aarav Yadav, Gopal Jha, cricket ten, Prince Bajwa, Yogesh Kulkarni, Nihar Ranjan और गजनफर अब्बास। ये वो लोग हैं जिनका मानना है कि लिन को टीम में हंड्रेड परसेंट होना चाहिए। तो दोस्तों मान ली आपकी बात, आप सभी के सजेशंस पर हम हमारी फाइनल प्लेइंग इलेवन भी देखेंगे एंड में। अब यहाँ मुंबई इंडियंस के चाहने वाले स्पेशली उन्हें इन बात से कोई मतलब नहीं था कि कौन प्लेइंग इलेवन में खेल रहा है, कौन ओपनिंग कर रहा है। उन्हें सिर्फ इतना भरोसा, उन्हें सिर्फ और सिर्फ इस बात पर भरोसा है कि मुंबई इंडियन ही जीतेगी, वो चाहे कैसे मर्जी खेले। उनमें है गोपी, इमरान अंसारी, सचिन नायक, इरफान अक्रमी, रफ़ी गुलशन और देव सिंह। आप भाइयों का मानना है कि मुंबई इंडियंस ही जीतेगी, मुंबई इंडियंस के खिलाफ कुछ भी नहीं सुना जा सकता। और दोस्तों अब मुंबई इंडियन फैंस में से वे खास फैंस जिनका कहना है कि कोई ना खेले, हिटमैन अकेला ही जिता देगा, तो ऐसे सुपर फैंस में पहले हैं अभिराज, दूसरे हैं राजेश कुमार। इनका कहना है कि हिटमैन अकेला ही काफ़ी है। तो दोस्तों ऐसा तो खैर नहीं हो सकता, ग्यारह लोगों की टीम होती है, विकेट कीपर भी चाहिए, बॉलर भी चाहिए, कहाँ कहाँ फील्डिंग करेंगे Rohit Sharma. Joking, no doubt Rohit Sharma की कप्तानी, उन पर पिछले दिनों से आप ज़रूर वीडियो देख रहे होंगे, आपको हैट्रिक देखना चाहिए जिसमें हर रोज़ कोई ना कोई बड़ी खबर होती ही है rohit sharma पर। तो उनकी काबिलियत पर कोई शक नहीं है किसे भी, न सिर्फ भारत में भारतीय फैंस को बल्कि पूरी दुनिया में, दुनिया के आ, क्रिकेट के दिग्गज उनकी तारीफ़ें करते नहीं थकते हैं। तो इस बात में कोई शक नहीं है कि rohit sharma की वजह से ही आईपीएल टाइटल चार बार नाम कर चुकी है मुंबई इंडियंस। एक मेरे भाई हैं जोगेंद्र कटारिया, वो पूरी तरह एग्री करते हैं मेरी टीम से। उनका मानना है कि ये एक बहुत ही अच्छी टीम है और यही वो टीम है जो वे चाहते हैं, बहुत ही अच्छी सिलेक्शन हुई है। तो thank you so much Joginder Kataria, thank you so much all of you. और दोस्तों इन सभी के अलावा एक ग्रुप ऐसा भी है जो कि सी एस के से रिलेटेड है, आर सी बी से रिलेटेड है। एक मेरे भाई का नाम शामिल करना चाहूँगा, हर्षित बरनाल, पक्के सी एस के फैन हैं। इन्होंने एक एक खिलाड़ी का नाम लिखकर कमेंट किया है। तो very best of the luck Harshit Barnal. C S K भी बहुत टफ टीम है और सिर्फ एक ही टाइटल विन से पीछे है मुंबई इंडियंस से। और ये टीम जिसके कप्तान हैं एम एस धोनी, और इस बार आईपीएल में एम एस धोनी से बहुत सी उम्मीदें हैं। इस बार का आईपीएल मुंबई इंडियंस अपने नाम करेगी या फिर चेन्नई सुपर किंग, इस पर एक स्पेशल रिएक्शन वीडियो है, आपको ज़रूर देखना चाहिए। चैनल पेज पर जाएं और देखें। तो दोस्तों ये हैं आप लोगों के कमेंट। अब थोड़ी सी खबरें जो नई खबरें आई हैं मुंबई इंडियंस के हवाले से, मुंबई इंडियंस के खिलाड़ियों से रिलेटेड जो खबरें हैं उन्हें डिस्कस कर लेते हैं और अंत में हम देखेंगे कि आप सभी के सजेशंस को एडअप करने के बाद फाइनल टीम क्या निकल कर आती है। तो दोस्तों, पहली खबर श्रीलंका से आई है और काफ़ी चिंतित करने वाली खबर है और खबर जुड़ी है Lasith Malinga से। Lasith Malinga जो कि मुंबई इंडियंस की बैकबोन है और बहुत ही सेंसेशनल बॉलर हैं और मुंबई इंडियंस को जीत दिलाने में इनका बहुत बड़ा योगदान रहा है हमेशा से। तो रिपोर्ट ये आई है कि Lasith Malinga आईपीएल के पहले हफ्ते में एब्सेंट रहेंगे। पहले हफ्ते वे आईपीएल नहीं खेल पाएंगे और वजह है एलपीएल, लंकन प्रीमियर लीग, जो कि बिल्कुल एक दिन बाद शुरू होने वाली है। ऐसे अभी आसार नज़र आ रहे हैं, फाइनल डेट अभी एलपीएल की कोई नहीं निकली है, लेकिन माना जा रहा है कि बीस सितंबर से एलपीएल शुरू होगी और इतने बड़े खिलाड़ी हैं तो इनागुरेशन के लिए वे वहां ज़रूर रहेंगे और जैसे ही वे वहां से फ्री होंगे पंख लगाकर दुबई पहुंच जाएंगे। लेकिन जो नॉर्म्स हैं, जो कि रूल्स हैं, उनके अकॉर्डिंग बहत्तर घंटे का मैंडेटरी कंपलसरी क्वारंटाइन फेज है, उसके बाद उससे गुजरने के बाद ही वे टीम में शामिल हो पाएंगे। तो इस सभी में एक हफ्ता लग जाएगा, पहले हफ्ते वे नहीं होंगे। तो उनके न खेलने से पहले हफ्ते में काफ़ी प्रभाव पड़ेगा टीम पर, क्योंकि पहले हफ्ते में जो जो मैचेस हैं उनमें एक ग्रिप बनाई जा सकती थी, उसमें मुंबई इंडियन एक दबाव क्रिएट कर सकता था और इसके साथ साथ अपने खिलाड़ियों में भी एक जोश पैदा होता है शुरुआती सारे मैचेस जीतने पर। लेकिन ऐसी बात नहीं है, मुंबई इंडियंस में और भी बहुत सारे अल्टरनेटिव हैं। इस पर भी एक बड़ी खबर है जो कि इससे बिल्कुल अगली खबर है। आकाश चोपड़ा ने कहा है कि मुंबई इंडियंस वो टीम है जो कि एक्शन के दौरान ही आधी जीत दर्ज कर लेती है। उनका मानना है कि मुंबई इंडियंस के पास इतने सारे अल्टरनेटिव हैं कि किसी एक खिलाड़ी, दो खिलाड़ी के साथ अगर कुछ मिस हैपनिंग हो जाती है, कोई चोट लग जाती है, तो उनके पास इतने सारे युवा खिलाड़ी हैं जो उनकी जगह ले लेते हैं। अभी जैसे हमने कहा Lasith Malinga नहीं खेल पा रहे पहले हफ्ते, तो मुंबई इंडियंस के पास अल्टरनेटिव हैं। अगली खबर जुड़ी है हार्दिक पांड्या से। नाम सुनते ही आपको खबर का पता चल गया होगा, हार्दिक पांड्या बाप बन गए हैं और मुंबई इंडियंस ने अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडलर से उन्हें इस बात के लिए बधाई दी है और उनकी उनके बच्चे के साथ पहली फ़ोटो भी शेयर की है। और अंत में न्यूज़ जुड़ी है एक सनसनीखेज क्वेश्चन से, जो ये है कि इस बार का आईपीएल कौन जीतेगा। आपका मानना है, मेरा मानना है, as being a Mumbai Indian fans, हम सभी का मानना है कि मुंबई इंडियंस ही नाम करेगा इस बार के आईपीएल टाइटल को। और ऐसा ही कहना है ब्रैड हॉग का, और उन्होंने मैन ऑफ the tournament तक बता दिया है। उन्होंने कहा है कि मुंबई इंडियंस या फिर रॉयल चैलेंजर बैंगलोर इस बार का टाइटल अपने नाम कर सकती है और हार्दिक पांड्या इस बार के आईपीएल के मैन ऑफ the tournament रहने वाले हैं। तो दोस्तों ये थी कुछ खास खबरें मुंबई इंडियंस से जो रिलेटेड हैं, और कोई खास खबर अगर रह गई है वीडियो बनने तक मेरी नज़र में नहीं आई है तो आप उसे हैट्रिक में देख पाएंगे, हैट्रिक जरूर देखा कीजिए। तो दोस्तों फाइनली देखते हैं वो टीम जो कि आपके सजेशंस के बाद फाइनल प्लेइंग इलेवन है मुंबई इंडियंस के लिए। दोस्तों ऑप्शंस और भी हो सकते हैं, लेकिन यही है वो परफेक्ट इलेवन जो कि आपकी मेरी सबकी पसंद है। तो दोस्तों ये था मुंबई इंडियंस पर एक और स्पेशल एपिसोड। इस एपिसोड में बस यही, मिलते रहेंगे, मुंबई इंडियंस की बातें भी होती रहेंगी। अभी के लिए इजाज़त, जय हिंद।